जापान की कंपनी सुजुकी अपनी hybrid multipurpose vehicle Suzuki Solio Bandit launch करने जा रही है। इस एमपीवी कार का डिज़ाइन बॉक्स जैसा है, जिसकी वजह से ये बिल्कुल अलग दिखती है। इसका लुक मार्केट में उपलब्ध कारों में से सबसे अलग है। इस वजह से ये कार आपको आसानी से पसंद आ सकती है। जापान में यह कार पिछले साल ही लॉन्च हो चुकी है और वहां के मार्केट में इसकी डिमांड काफी ज्यादा है। जापानी लोगों द्वारा इसको काफी पसंद किया जा रहा है। ये कार डिजाइन और स्टाइल के मामले में अपीलिंग है, जिससे आपकी नजरें इस पर टिक जाती हैं। इसमें मोटे क्रोम बॉर्डर के साथ फ्रंट ग्रिल और स्लीक एलईडी हेडलैम्प्स और डीआरएल अपनी ओर आकर्षित करते हैं। अगर आप इस कार के बारे में पूरी जानकारी जानने के लिए उत्सुक हैं तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। कार की पूरी जानकारी बताने से पहले हम चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे YouTube channel Real Auto News को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जल्द से जल्द आपको हमारी वीडियो की जानकारी मिल जाए। अब बात करें कार की तो कंपनी ने सुजुकी सोलियो बैंडिट को मोनोटोन और डुअल टोन कलर ऑप्शन में लॉन्च किया जाएगा। सुजुकी ने इस कार में तीन राइडिंग मोड दिए हैं, जो कि अर्बन, सब अर्बन और हाईवे है। इस कार के फ्रंट पैसेंजर सीट और रियर पैसेंजर सीट में कंफर्ट का विशेष ध्यान रखा गया है। दोनों सीट पूरी तरह से एडजस्टेबल हैं। फीचर्स की बात करें तो इसमें फुल ऑटोमेटिक एसी दी गई है और 9 इंच की एलईडी स्क्रीन दी गई है। इसके अलावा कार में आपको power steering, sliding door, driver passenger seat heater के साथ दिया जाएगा। इसमें छह स्पीकर्स का भी सेटअप रहेगा। सुजुकी सोलियो बैंडिट की इंजन क्षमता की बात करें तो इसमें एक दशमलव दो लीटर का गैसोलीन इंजन लगा है, जो 6000 आरपीएम पर इक्यानवे पीएस की मैक्सिमम पावर और 8000 आरपीएम पर 118 एनएम का टार्क जनरेट करता है। वहीं इसका डीसी सिंक्रोनस मोटर 3.2 पीएस की पावर और 50 एनएम टार्क जनरेट करता है। इसके वेरिएंट्स की माइलेज 15.3 किलोमीटर पर लीटर से 21.1 किलोमीटर प्रति घंटे तक की है। सुजुकी सोलियो बैंडिट की सेफ्टी फीचर की बात करें तो इसमें डुअल एयरबैग्स के साथ ही एस आर ए एस एयरबैग्स भी है। इसके साथ ही rear parking sensors, head up display, front disc brake, hill hold control, 360 degree view camera, lane deviation warning system, adaptive cruise control, security alarm system, engine immobiliser और इमरजेंसी पंक्चर रिपेयर किट समेत अन्य फीचर्स भी हैं। इस कार की कीमत के बारे में बात करें तो इसकी कीमत चार दशमलव अड़सठ से सात लाख रुपए तक की शुरुआती कीमत के साथ लॉन्च कर सकती है। बात करें इसके लॉन्चिंग डेट की तो इसको इसी साल लॉन्च किया जाएगा। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी। जाते जाते हमारे इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।